4, 3, 2, 1 प्रियोग में लाया जाता है मैं इस बात को कई बार इस सदन में कह चुका हूँ और मैंने इस विधान परिशत की नियमावली में एक वर्ष पहले एक संशोधन भी रखा था लेकिन मेरा दुर्भाग्य है कि वह संशोधन वर्ष भर्ष से इस सदन में प्रस्तुत नहीं हो सका मेरी अपनी राय है कि कम से कम दैनिक कारियों के लिए यदि सरकार अंग्रेजी भाषा पर बंधन लगा दे तो बहुत अच्छा हो और जो यह अनुशाशन हींता है वह भी समाप्त हो जाए सभापती महोदय जैसा कि मेरे मित्र ने कहा लड़कों के माता पिता अंग्रेजी का प्रयोग करते हैं और उनके शिक्षक भी उसका प्रयोग करते हैं फिर बालकों पर उसका प्रभाव क्यों नहीं पड़ेगा मैं उनसे सहमत हूँ कि बालकों में नकल करने की आदत होती है जैसा वे अपने बड़ों को करते हैं वैसा ही वे करते हैं अगर हम कोई बुरा काम करेंगे तो उसका प्रभाव बालकों पर अवश्य पड़ेगा आप देखेंगे कि जिस मनोगृति के माता-पिता और शिक्षक होते हैं उसी प्रकार के बालग भी होते हैं हम दूसरों को तो परामर्ष दे देते हैं, लेकिन स्वयम उस पर अनुपालन नहीं करते। इसके साथ ही साथ हमको शिक्छा परणाली की ओर भी ध्यान देना है। शिक्छा के जिन तरीकों को आजकल अपनाया जा रहा है, वेवास्तों में लावकारी नहीं है। सरकार की ओर से इस प्रकार का आदेश होना चाहिए कि 14 वर्ष तक बालकों को अपनी मात्र भाषा में ही शिक्षा दी जाएगी और दनीकारियों में भी अंग्रेजी का प्रियोग नहीं होगा। सबापती महोदय आज हमारे देश में जो उपर से लेकर नीचे तक शिक्षा दी जा रही है उसमें व्यवस्था ही एक कारण है जिसकी वजह से शिक्षा का अस्तर गिरता जा रहा है। गोद में पला है उसको यदि अपनी मात्र भाषा में ही शिक्षा दी जाए तो मेरा विचार है कि शिक्षा का इस्तर ठीक हो सकता है। जो सबसे बड़ी भूल और कमी सरकार के द्वारा दी जाने वले शिक्षा के संबंद में हो रही है। वहिया है कि बालक की मात्र भाषा में शिक्षा न देकर उसको उस भाषा में शिक्षा देने की व्यवस्ता की गई है जो हमारे देश या प्रदेश की भाषा कभी रही ही नहीं। मेरा विप्राय विदेश भाषा अंग्रेजी से है। मैं यह मान कर चलता हूँ कि जब से यह भाषा इस देश में आई है चाए वह किसी कारण से आई हो इसे आप भी और इस मानने शदन के सदस से भी जानते हैं कि उससे बुरे प्रदाम ही निकले हैं कोई भलाई नहीं हु जो हानी हुई है वह किसी से छिपी नहीं है। हम देख रहे हैं कि हमारे जहां जितना फैशन बढ़ रहा है और जितना वेश भूसा बिगड रही है वह सब अंग्रेजी भाषा के ही कारण है। परंतु यह इस प्रदेश और इस देश का दुर्भाग है कि अंग्रेजों का राज समाप्त हो जाने के बाद भी लोग उनकी वेश भूसा को पहनते चले जा रहे हैं। इससे जो प्रभाव हमारे देश के फैशन पर पड़ा उससे लाब के बजाए हानी ही हुई है और हो परियाप ध्यान देने की आवशक्ता है। क्रिश्विभाग तो जमीन की तरह आधार होता है और उस पर देश के लिए परियाप्त अन पैदा करने के महान भार हैं। इसलिए यह बहुत आवश्यक है कि अधिक अन उपजाने के मार्ग में जो भी आवश्यक कदम यह विभाग उठाना चाहे उसमें किसी तरह की रुक कावट न हो बहुत सी हर्तालें हो सकती हैं मजदूर काम से बरी हो सकते हैं लेकिन किसी भी हालत में विखाने से बरी नहीं हो सकते अब हम देखते हैं कि मिलों और कारखानों में हर्तालें हो जाती हैं छुट्टी हो जाती है तो आम काम के दिनों की अपेक्षा लोग उन दि अपनी खपत से अधिक उत्पादन कर उसका अंदिर्यात कर सकें। सरकार तथा इस मंत्राले के लिए यह समस्या एक बड़ा सिर्दर्द पैदा कर रही है। हर एक विभाग में बड़े बड़े अधिकारी बैठे हैं और हजारों रुपए के बड़े बड़े वेतन ले रहे हैं। लेकिन मुझे दुख के साथ कहना पड़ता है कि उनका दिमाग कार्याले की मिसिलों और कागजों में लगा रहता है। इस विभाग का काम बहुत ही महत्वपून है। प्राकृतिक कोप के कारण जो समय समय पर हमारी फसलों को नुकसान होता है। इससे भी अपनी फसलों की रक्षा करने के लिए आवश्य कदम उठाना इसके जिम्मे है। आज मेरे पास लखनवू से कुछ लोग आये थे और वे लोग बोल रहे थे कि यहाँ दिल्ली में इस अवसर पर ठंडी हवा चल रही है और आप यहाँ दरवाजे बंद करके बैठे हैं या आराम से लेटे हैं लेकिन हमारी तो जान खत्रे में है। वहाँ ओले गिर रहे हैं और हमारी गिहूं की फसल खत्रे में है। वह एक भेंकर समस्या है और उसके कारण हमारे देश का विकास चाहे वह सामाजिक हो आर्थिक हो या सांस्कृतिक रुका हुआ है और ऐसी स्थिति में हम आगे बड़ नहीं सकते हैं। इसी प्रकार से इस परिसिति का निर्माड हम पिछले 54 वर्षों से देख रहे हैं। मंतरी महोदे ने यहाँ पर अभी कहा कि राश्ट्रपती इस काम को नहीं कर सकते हैं क्योंकि वह उनके अधिकार के बाहर है। ऐसे बहुत से उदारण हमारे देश में मौजूद हैं। अगर कोई राजनितिक पार्टी जम्यदारी से काम नहीं करती तो विधान में यह इस पश्ट है की राश्ट्रपती सासन अपने हाथ में लें। मैं एक उदाहरन देता हूँ कि संग्विधान में आदिवासी हर्जनों के उत्थान के लिए प्रण किया गया था कि दस वर्ष में उनकी सामाजिक तथा आर्थिक सिति को सुधार देंगे। लेकिन यह सरकार उसमें भी असफल रही। उसको एक बार दस वर्ष के लिए बढ़ाया गया और दुबारा फिर दस वर्ष के लिए बढ़ाया गया। इसी तरह से उसको बढ़ाते जा रहे हैं लेकिन उनकी आर्थिक और सामाजिक उन्नती आप नहीं कर पाएं हैं। इस काम में सरकार बिलकुल असफल हुई है पिछली बार सरकार पर अविश्वास का प्रस्ताव भी आया था और वह पास होने वाला था इसलिए मेरा कहना है कि हमारे देश में यह जो बेकारी की समस्या है वह एक बहुत ही भयंकर समस्या है महोदय यह भी विचार किया गया है कि जो व्यक्ति समाज में काम करता है चाहे आविश्कार का काम करे चाहे दूसरा कोई काम करे उसको उस काम में तब तक सफलता नहीं मिल सकती है जब तक कि समाज का सहयोग या समाज ने जो परिश्रम किया है या कुछ आविश्कार किया है उसका उपयोग उसको प्राप्त न हो, उसका उपयोग वह न कर सके। इसलिए जब भी कोई व्यक्ति किसी वस्तु का अविश्कार करता है तो अविश्कार करने में न किवल उसका अपना परिश्रम रहता है, लेकिन साथ ही साथ समाज ने जो काम किया होता है चाहे विज्ञान के शेत्र में या प्रदोगी के शेत्र में या किसी अन्य शेत्र में उस सबसे भी वो लाभानवित होता है